हेलो फ्रेंड्स रूची जात के रसोई में आप सब का स्वागत है फ्रेंड्स आज हम लोग बनाने जा रहे हैं एक बहुती अलग तरीकी की बहुती स्वादिष्ट चटपटी और क्रिस्पी कचोडी सूजी की इस्टप कचोडी इसे बनाने के लिए हम लोग आते या मैदे का इस्तमार बिलकुल भी नहीं करेंगे सिर्फ सूजी से हम लोग यह स्वादिष्ट इस्टप कचोडी बनाकर तयार करेंगे तो आईए मेरे साथ बनाते हैं बहुती स्वादिष्ट चटपटी और क्रिस्पी सी सूजी की स्टफ कचोड़ी इसके लिए सबसे पहले हम लोग इसकी स्टफिंग तयार करेंगे स्टफिंग बनाने के लिए ये 250 ग्राम के लगबग उबले और मसलिवे आलू लिए है तो इससे हम लोग सूजी की बहुती चटपटी सी स्टफिंग तयार करेंगे तो इस स्टफिंग के लिए सबसे पहले हैं एक पैन को गैस पर चढ़ाएंगे पैन में डाल देंगे थोड़ा सा सर्जो तेल आप अपने पसंद का कोई भी तेल ले सकते हैं तो इसमें ये आधा टेवल स्पून के लगबग तेल डालेंगे तेल बहुत जादे नहीं लगेगा यहाँ पर ये तेल गर्म हो गया है इसमें हम लोग डालेंगे एक पिंच हिंग एक टी स्पून जीरा साथ ही इसमें डाल देंगे वन फोर्थ टी स्पून अदरक एक हडी मिर्च और यह दो चार कडी पत्ते सभी को अच्छे से मिक्स करेंगे तो यहाँ पर यह जीरा चटक गिया है इसमें डालेंगे एक टेवल स्पून के लगबग मतर तो यहाँ पर मैंने ये फ्रोजन मतर का इस्तमाल किया है आपके पास फ्रेस मतरों आप उसे डाले एक मिनट के लिए इसे भून लेंगे बटर को भूनते में लगबग एक मिनट हो गया है अब हम इसमें डालेंगे ये उबले और मसले हुए आलू अजरेस अजरेंगे आप इसमें डालेंगे टेश्क के कोर्डिग नमक लालमेच पौदर एक दीस्पूर गरम मसाला पौडर और हाफ टीस्पून आंचूर पौडर हाफ टीस्पून हल्दी पौडर सभी को अजरेसे को छरेंगे यहाँ पर मसाले अच्छे से मिक्स हो गए है बस इन्हें दो मिनट के लिए और भून लेंगे मसाले को भूनते वे दो मिनट हो गया है अब हम लोग गैस बंद कर देंगे और मसाले को किसी बाउल में ट्रांसफर कर लेंगे जिससे की यह जल्दी से ठंडा हो जाए जब तक आलू की स्टफिंग ठंडी हो रही है तब तक हम लोग सूजी का डो बना लेते हैं सूजी का डो बनाने के लिए हम लोग एक करहाई को गैस पर चढ़ाएंगे यहाँ पर मैंने इस कटोड़ी से एक कटोड़ी के लगबग सूजी लिया है तो इसी के बराबर इसी कटोड़ी से नापके दो कटोड़ी पानी लगेगा तो पैन में हम लोग पहले इस कटोड़ी से नापके दो कटोड़ी पानी डालेंगे पानी को अच्छे से गर्म होने देंगे हमें पानी में एक उबाल लाना है तो पानी जल्दी से उबल जाए, इसके लिए इसे ढख देंगे यहाँ पर यह पानी अच्छे से उबल गया है अब हम लोग इसमें डालेंगे नमक नमक आपने टेस्ट के कॉर्डिंग डालिए या 1 तीस्पून डालिए 1 तीस्पून अजवाइन और 1 तीस्पून ओयल इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर देंगे गैस की फ्लेम को फुल पे रखेंगे अब हम लोग इसमें डालेंगे सूजी और इसे लगाता चलाते वे मिलाएंगे अजवाइन डालना इसमें आप्सनल होता है लेकिन अजवाइन डाइजेशन के लिए बहुत अच्छा होता है इसलिए थोड़ा सा अजवाइन जरू डालना चाहिए इसे लगाता चलाते रहना बहुत जरूरी है ने तो इसमें लंप्स पर जाएंगे आप देख सकते हैं सूजी खटी होने शुरू हो गई है अब ये एक डो जैसा लगने लगा है अब हम लोग गैस को बंद कर देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने देंगे इसे जल्दी से ठंडा करने के लिए किसी थाली या परात में पलट लेंगे यहां पर ये सूजी का आटा थोड़ा सा ठंडा हो गया है अब ये इतना गर्म है कि मैं से हास से हैंडल कर पा रही हूँ तो अब थोड़ा सा इसमें डालेंगे ओल और थोड़ा सा ओल अपने हाथों पर लगा लेंगे उसके बाद इसे अच्छे से मसलेंगे और चिकना कर लेंगे इस तरीके से इसे मसल मसल के चिकना कर लेंगे कि अगर बीच में कोई गाठ रह जाए या कोई गुठली रह जाए वो भी अच्छे से मिक्स हो जाए यहां पर इस डो को मैंने अच्छे से मसल मसल कर चिकना कर लिया है और इसका बहुत बढ़िया डो बनकर तयार हो गया है लग रहा है ना बिल्कुल आते और मैदे के जैसा डो अब हम लोग इसके लोई बनाएंगे तो आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग साइज ले छोटा बढ़ा जैसा चाहिए यहां मैंने एक कचोड़ी के साइज की लोई ली है इसे ऐसे रोल करेंगे फिर फैलाएंगे थोड़ा सा हातों से थोड़ा सा कचोड़ी की तरह सेब देंगे अब हम लोग इसके अंदर डालेंगे जो इस्टफिंग हमने बना के रखी थी इस तरीके इसे घुमाते वे इसे बंद कर देंगे उपर से जो एक्ष्टा सूजी होगी वो निकाल देंगे बहुत अच्छे से ऐसे सील पैक कर देंगे देखिए कितना बढ़िया से बनकर तयार हो गया यह अब आप चाहे तो इसे हातों से ऐसे थोड़ा चप्टा कर ले और चाहे त तो बेलन से एसे थोड़ा सब बैल ले तो मैं ऐसे हातों से इसे थोड़ा थोड़ा चप्टा कर ले रही हू हूं इसी तरीके से हम सभी कचोरिया भलन कर तैयार कर लेंगे कचोरिया तलने के लिए कढ़ायी को गैस पर चढ़ाएंगे और इसमें वेजिटेवल उमाइल टेंगे यहां पर यह अच्छय से गर्म हो गया है सब पतंप यहां जोग सी दालकर देखेंगे गोली तुरंट से उपर आ जा रही है इसका मतलब हाइस निकाल लेते हैं और इसमें कचौरियां डालते हैं भीरे ध 드िरे करतेबं इसमें कच्णौरियां डालेंगे एक बार में कधाई में बहुत जादे कचौरिया नहीं डालेंगे तीन से चार कचौरी ही एक बार में डालेंगे अब हम इसे तेज आज पढ़ी एक बार सिकने देंगे कचौरियों को तलते हुए लगभग दो मिनट हो गए है और इसकी किनारे थोड़े थोड़े तले वे दिखने लगे हैं आप देख सकते कि कचोरिया फूल भी गई हैं अब हम लोग इन्हें साबधानी पुरवक पलट देंगे इस तरीके से फ्रेंड्स सूजी की कचोरी तलने में बहुती कम ओयल एवजॉब करती है बस आपको धियार रखना होता है कि ओईल को बरावर हीट मिलती रहें ओईल हमेशा अच्छे से गर्म रहें और इसे तलने का काम हमें एकदम फूल फ्लेम पे ही करना है दूसरे साइट से भी कचोरियों को तलते हुए लगबग 2 मिनट हो गया है इसे पलट ले अब देख सकते कितनी बढ़िया कचोरिया फुली हैं इसे देख के कौन कहेगा कि यह सूजी से बनी है इसमें ना आटे का इस्तेमाल हुआ है ना मैदे का ना ही किसी परकार की सोडे का प्रेंड्स यहां पर यह कचोरिया बहुत ही अच्छी क्रिस्पी ब्राउन कलर की तल गई है देख सकते हैं आप कितना सुन्दर कलर आया इसका यह दूसरे साइट से भी आप देख सकते हैं कितनी बढ़ियां लग रही है तब हम इन कचोरियों को बाहर निकाल लेंगे इसी तरीके से हम बाकी की बचेवी सभी कचोरिया तलकर तयार कर लेंगे गरम गरम कचोरि को आप अपने पसंद के चटनी या सौस के साथ सर्व करें चाहे तो आलू की सबजी बना ले उसके साथ भी यह कचोरिया बहुत ही जादे स्वादिश्ट लगती है फ्रेंड्स कचोरिया अंदर से कितनी अच्छी बनी है इसके लिए मैं आपको एक कचोरि तौर के दिखाती हूँ देखिए बिल्कुल अंदर से इसकी स्टफिंग कितनी अच्छी दिख रही है एक बार यह कचोरि बना कर जरूर ट्राइ करें आप बार बार बनाएंगे तो फ्रेंड्स ये थी मेरी आज की चटपटी सी बहुती मज़दार रेसिपी जिसी बनाना है बहुत आसान और खाने में है बहुती स्वादिश्ट आप लोगों को मेरी रेसिपी कैसी लगी कॉमेंट करके अवश्य बताएं अगर मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो मेरी चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब करें ज्यादा से ज्यादा लाइक, कॉमेंट और शेयर भी करें तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ तब तक के लिए बाई बाई